नमस्कार, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं बताऊंगा यदि कान में कीड़ा चला जाए तब आप कैसे घरेलू नुस्खे से राहत पा सकते हैं। कान में कीड़े का घुसना काफ़ी आम बात है। अक्सर ऐसा होता है कि जब आप सो रहे होते हैं तो अचानक से आपके कान में कीड़ा घुस जाता है, जैसे कि मच्छर, चींटी, कान खजूरा, जो किसी तकलीफ देह से कम नहीं होता है। बड़े लोगों के साथ ये समस्या बहुत कम देखने को मिलता है, लेकिन छोटे बच्चों में ये समस्या ज़्यादा तौर पे देखने को मिलता है। तो आइए जानते हैं इसका इलाज। पहले कान को झटकाएं। यदि झटकाने पे भी नहीं निकलता है तो दूसरा उपाय है कपूर का पानी। ये बहुत ही अच्छा उपाय है। कान में घुसे कीड़े को बाहर निकालने के लिए इसके लिए एक कपूर लें और थोड़ा सा पानी में घोल लें। इसके बाद कान में डालकर कुछ देर तक रहने दें। तीसरा, गुनगुना पानी। गुनगुना पानी भी बहुत अच्छा उपाय है। इसमें आपको दर्द भी कम होगा। यदि कीड़ा कान में ही मर गया है तो उसे निकालने के लिए आप कान में गुनगुना पानी डालें और फिर कान को निचले हिस्से की तरफ झुकाकर झटका दें। यदि फिर भी कीड़ा कान से बाहर नहीं आए तो आप कान के अंदर किसी चीज़ का उपयोग ना करें। ऐसा करने से आपके कान के अंदर छिल जाएगा और भी ज़्यादा तकलीफ बढ़ जाएगा। इसलिए आप डॉक्टर के पास जाएं, वो आपको एक बड़ा सिरिंज से पानी का झटके देकर बाहर निकाल देंगे।